इस वाले क्वेश्चन को देखो, प्रॉब्लम नंबर 42 आपसे क्या बोल रहा है? आपसे बोल रहा है the probability of an event is greater than और इक्वल टू। आपको पता है किसी भी इवेंट के होने की जो probability होती है वो ज़ीरो से बड़ी या ज़ीरो के इक्वल होती है, और आप ये भी कह सकते हैं कि उस इवेंट के होने की जो probability है वो एक के बराबर और एक से कम होती है। तो किसी इवेंट के होने की probability का जो ऑर्डर है वो ये है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बनेगा इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा, क्योंकि आपसे कह रहा है ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो है ना, किसके, the probability of an event is greater than zero से बड़ी होगी या ज़ीरो के बराबर होगी, और लेस देन इक्वल टू वन होगी या उससे कम होगी। तो ऑप्शन इस हिसाब से बन जाएगा बी। कहीं ना कहीं ये भी कंफ्यूज कर सकता है। देखो इस प्लेलिस्ट के अंदर सारे क्वेश्चंस हैं, अगर आप टेन प्लस टू amu और जामिया के लिए, स्पेशली amu और jmi के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप सारे क्वेश्चन लगाओ, बच के नहीं जाएगा, सारे क्वेश्चन लगाओ। प्लेलिस्ट बना रखी है, प्लेलिस्ट के अंदर एक और एक क्वेश्चन दे रखा, सारे क्वेश्चन लगाओ। लिटरली अगर आपका बेस बिल्टअप हो जाता तो आप क्वेश्चन सब लगा दोगे। Thank you so much.